हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, iPhone 13 2024 में लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, और इस पे जो सेल आ रही है वो कितना प्राइस जो ड्रॉप हो सकता है बिग बिलियन डेज और सेकेंड हैंड मार्केट में इसका क्या प्राइस होने वाला है आज से एक डेढ़ महीने के बाद, और इस फ़ोन को इस साल लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रख लीजिए ताकि जब मैं नेक्स्ट टाइम वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुँच जाए। सो दोस्तों, ये है iPhone 13 जो कि सेम टू सेम iPhone 14 जैसा ही है। एंड यहाँ पर दोस्तों सारी की सारी जो चीज़ें iPhone 14 वाली आपको मिल जाती हैं इस फ़ोन में, कुछ ज़्यादा ऐसा कोई ख़ास जो है चेंजेस नहीं है जो आप iPhone 14 में और 13 में ढूंढ रहे हो। हम बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले प्राइसिंग की। तो यहाँ पर करंट टाइम में इसकी जो प्राइस चलती रहती है वो पचास हज़ार के आसपास चलती रहती है अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे वगैरह पे। लेकिन अगर मैं बात करूँ दोस्तों जो सेल आ रही है अभी बिग बिलियन डेज फ्लिपकार्ट पे, उस पर इसकी क्या प्राइस रहने वाली है, तो उस पर इस फ़ोन की जो प्राइस रहने वाली होगी वो होगी तीस और पैंतीस के बीच में। पैंतीस से ज़्यादा तो नहीं जा सकती और तीस से नीचे हो सकता है जा सकती है। ये रहने वाली प्राइस नए iPhone 13 की। और अगर मैं बात करूं दोस्तों इस टाइम पर इसकी सेकेंड हैंड मार्केट वैल्यू क्या है, तो कैशिफाई वगैरह पर ये पैंतीस हज़ार का सेकेंड हैंड मिलता है। तो अगर आप लेने ही जा रहे हो पैंतीस हज़ार का सेकेंड हैंड, तो उससे बेटर है कि आप थोड़ा सा वेट करो और बिग बिलियन डेज में आप नया ख़रीद लो। अब लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, अगर मैं उसकी बात करूँ तो अगर आप पैंतीस हज़ार रुपये खर्च कर रहे हो, पैंतीस चालीस हज़ार रुपये अगर आप खर्च कर रहे हो, तो मैं कहूँगा कि आपको जो है हंड्रेड परसेंट रुकना चाहिए। iPhone 16 लॉन्च होने के बाद iPhone 15 की जो प्राइस है दोस्तों वो जाएगी करीब जो है पचास। और इस अगर आपका ये बजट नहीं है फिर तो कोई बात ही नहीं, बट अगर आप अफोर्ड कर सकते हो क्योंकि आप पैंतीस हज़ार रुपये खर्च कर रहे हो, तो आप अगर पंद्रह हज़ार और अरेंज कर सकते हो तो iPhone 15 ज़्यादा बेस्ट अच्छा ऑप्शन रहेगा iPhone 13 की तुलना में। रीज़न क्या है, उसमें आपको जो है ये नोच जो है नहीं मिलेगा, डायनेमिक आइलैंड मिलता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों iPhone 15 में आपको टाइप सी देखने को मिलेगा जो कि आपको iPhone 13 में नहीं मिलेगा। iPhone 15 में टाइप सी का आपको जो है फ़ायदा होगा। और जो बात करें कैमरा क्वालिटी की, कैमरा क्वालिटी में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है iPhone 13 और 15 में, क्योंकि जो iPhone 15 है उसमें आपको 48 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, जिससे आप जो वीडियोस वगैरह थोड़ा सा अच्छी निकल के आते हैं। चाहे मैं फ़ोटो की बात करूँ चाहे मैं वीडियो की बात करूँ, iPhone 13 से काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो है फ़ोटो निकल के आती है। और अगर मैं बात करूँ नाइट मोड की तो वो तो बेटर है ही। तो अगर आपका बजट है तो उसके लिए जा सकते हो। अदरवाइज़ iPhone 13 भी आज के टाइम पर भी बिल्कुल लिया जा सकता है, बहुत ही प्यारा फ़ोन है। लोग तो आजकल iPhone 11 भी खरीद रहे हैं क्योंकि वो भी एक अच्छा आईफोन है। लेकिन अगर आपका बजट है ही नहीं, आपका बजट ही तीस पैंतीस है तो कोई बात ही नहीं, आप इसके लिए भी जा सकते हो। सेकेंड हैंड मार्केट में अगर मैं बात करूँ कुछ टाइम के बाद क्या प्राइस रहने वाला, तो जो अभी प्राइस है तीस पैंतीस वही बाद में भी रहने वाला है। ये थोड़े टाइम की सेल रहती है, पाँच सात मिनट में मुझे लगता है सारे के सारे फ़ोन जो है जो मिनिमम प्राइस होता है फ़ोन का, जो ड्रॉप होता है, उसमें पाँच सात मिनट में ही सारा गेम हो जाता है। बाकी उसके बाद धीरे धीरे iPhone 13 की भी प्राइस बढ़ने लगेगी। लास्ट ईयर इसकी प्राइस जो फोर्टी फाइव थाउजेंड थी अपना अमेजोन की ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल में, तो दस हज़ार कम मान लो पैंतीस के नीचे भी जा सकती है, पैंतीस के नीचे तो जाएगी मुझे ऐसा लगता है iPhone 13 में, तो आप ले सकते हो। बहुत अच्छा फ़ोन है, 2021 में आया था ये फ़ोन और इस फ़ोन को अभी जो है आपको अपडेट भी मिलेंगे। 2021 में आया था तो पाँच साल मान लीजिए 2026 तक आपको ऑफिशियली इसमें अपडेट तो देखने को मिलेंगे। फाइव जी है, बेस वेरिएंट इसका वन ट्वेंटी एट जी बी का है, सिनेमैटिक मोड आता है, बट इसमें वन एट्टी पी में ही जो है आप टेन एट्टी पी में ही आप जो है वीडियोज़ सिनेमैटिक मोड में रिकॉर्ड कर सकते हो। बट ओवरऑल ओके फ़ोन है, बहुत अच्छा फ़ोन है। आज के टाइम पर भी काफ़ी लोग यूज़ कर रहे हैं, जो लोग यूज़ कर रहे हैं उनको तो अपडेट करने की, अपग्रेड करने की ज़रूरत ही नहीं कोई आईफोन। बट यहाँ पर एक छोटा सा इशू ये है दोस्तों, iPhone 13 सीरीज़ में ये आ रहा है कि जब से उन लोगों ने अपडेट करना फ़ोन को शुरू किया है तो ग्रीन स्क्रीन का प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये किसी किसी फ़ोन में आ रहा है, सब में नहीं आ रहा, बट आता है तो डर लगता है कि कहीं मेरे वाले में ही ना हो जाए। तो ये एक इशू है। बाकी इसका बैटरी लाइफ, परफॉर्मेंस, कैमरा वगैरह ओके ओके, मतलब पैंतीस हज़ार रुपये की प्राइस पॉइंट्स अगर आप देखेंगे तो सारी चीज़ें मतलब मस्त ही दिखने वाली हैं। तो ये है मेरा इस iPhone 13 के बारे में ओपिनियन। और डिज़ाइन वगैरह सेम टू सेम 15 जैसा 14 जैसा कह लो, सारा कुछ अच्छा इसमें आपको जो है देखने को मिलता है। अगर आप लोगे भी आज के टाइम पर नया फ़ोन तो कम से कम तीन साल तो आराम से बिना किसी चीज़ के प्रॉब्लम के आप यूज़ कर पाओगे। एक अच्छा फ़ोन मैं मानता हूँ आज के टाइम पर भी iPhone 13 को। बाकी आपके बारे में, आपको आपकी क्या राय इस फ़ोन के बारे में आप नीचे कमेंट्स में लिखकर हमें बता सकते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो आएगी आईफोन 12 के ऊपर, मैं आपको बताऊंगा कि आईफोन 12 आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। सो उस वीडियो को देखने के लिए उस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन रख लीजिए, ताकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाए। सो मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।